हेलो फ्रेंज, आज मैं आपको 2015 की विल यू बी दियर, ये एक टाइम ट्राइवल लव स्टोरी एक्स्प्रेंग करने वाला हूँ इस मुवी की स्टोरी लेन बताना ये एक स्पोईलर हो सकता है, तो ये डारिक स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती है और हमारा में क्यरेक्टर सू हमें दिखता है, ये एक जंगलो में होता है यहां के जो सब अधिवासी लोग है, इनने हेल्प करने के लिए वह वहाँ आय होगा होता है ये एक डॉक्टर होता है इस जंगलों में स्टॉम आने वाला होता है तो ये और इसके कली आज हेलिकॉप्टर से फिल से अपने सीटे में जाने वाले होते है यहाँ पर एक बुड़ा आदमी होता है और इसके गोद में एक छोटी सी लटकी होती है ये लटकी बहुत ही चोटी सी है और इससे मेडिकल हेल्प की ज़रूरत है इसलिए बुड़ा आदमी इसे रुकने के लिए बोल रहा होता है सु हेलिकॉप्टर में बैठता है पर फिर अपना माइंड चेंज कर लेता है और इस चोटी सी लटकी को हेल्प करने के लिए वहार रुक जाता है ये जो चोटी लटकी होती है इसके लिप्स अबनॉर्मल होती है ये बुड़ा आदमी फिर कहता है कि ये लटकी मुझे जंगलों में मिली थी अगर मैं इसके केर नहीं रखता तो ये मर जाती और सू को थैंक्यू कहे रहा होता है कि उसने इस लटकी की हेल्प की है ये ओल्ड मैन सू को पोच्छता है कि क्या ऐसी कुछ चीज है जो तुम लाइफ में करना चाते हो सू कहता है कि मुझे किसी को देखना है इसके लिए मैं वेट नहीं कर सकता ये ओल्डाद में फिर उसे एक बॉटल देता है इस बॉटल में बहुत सारी गुलिया होती है इसके बाद नेक सिन में हमें यंग सू दिखाया गया है ये एक डॉल्फिंग की शो में आयो होता है इस डॉल्फिंग की जो इंस्ट्रक्टर होती है ये इसकी गर्ल्फ्रेंड होती है इसका नाम योना है ये शो देखते ही देखते सो जाता है जब ये शो खतम हो जाता है तो योना इस पर चीड़ी हुई होती है ग्यूंकि यह सो गया था यह इससे सॉरी कहता है पर यह दोनों ट्रेन में ज़रा दूर ही बेटते है जब यह पार्क में उतरते है तो एक दूसरे के पास हो आजाते है सु का हाथ ज़रा हर्ट हो गया था तो इसे मलम पट्टी वो करती है यह कल ही हुआ था तो वो उसे कहती है कि तुमें ज़रा केरफो रहना चाहिए तुम सरजन होने वाले हो तुमारे हाथ बहुत ही इंपोर्टन होते है सु कहता है कि कितनी टाइम तक हम एक दुसरे से अलग थे यह एक ही मिनिट के लिए अलग थे पर इनको यह बहुत ही ज़ादा लगता है सु कहता है कि मैंने तुम बहुत मिस किया यह केकर फिर एक दुसरे को ही हग करते है सु और योना यह अलग अलग सिटीज में रहते है सु उसे मिलने के लिए आया था अब यह जाने वाला है जब योना उसे स्टेशन पर छोड़ने के लिए आती है तो योना उसे गहती है कि मैं तुम्हारे बच्ची की माँ बनना चाती हूँ सु ज़रा अनकमफरटेबल हो जाता है वो कहता है कि जब मैं बहुत जाओंगा तब मैं तुमें कॉल करूंगा योना हमने जॉब पर होती है चोटे बच्चों ने डॉल्फिन्स के लिए एक गिफ छोड़ा होता है चोटे बच्ची कार्टून देखते हैं तो होने लगता है डॉक्स और डॉल्फिन ये न दोनो फ्रेंड से तो यहाँ छोटा सा एक डॉग वो छोड़ कर जाते है योना जब इस डॉग को देखते है तो इसे बहुत ही क्यूट लगता है नेकसिन में देखता है कि यंग सू स्टेशन पर उतर गया है और यहना को कॉल कर रहा है उसके साइड में ही एक आदमी होता है और एक खासरा होता है यह जो है यह ओल्ड सू है यंग सू फिर इसकी हेल्प करने करे जाता है उससे बुछता है क्या तुम ठीक हो जब ओल्ड सू यंग सू को देखता है तो अच्छमिज हो जाता है उसे पेलियो नहीं हो पाता ट्वालेट में आ जाता है, यह जो रुमाल था, यह योना ने उसे दिया था, यह अंग सो एक को यह रुमाल वापस चाहिए, तो ट्वालेट तक जाता है, पर वहाँ पर कोई भी नहीं होता, अब डायरेकली ओल्ड सू फ्लाइट में है, यह हमें दिखता है, यह टाइम ट्र इसे देख लो, कितना टाइम इसके पास बचा है, वह मुझे बता, यह कहती है, टेहो उसे कहता है कि तुम hallucinate कर रहे होंगे इसी किसी की भी गोली तुमें नहीं लेनी चाहिए यानि कि ओल्ड मैन ने इसी गोली दी थी ये लेकर ये 30 years back में चला गया था वो र्ड सू अंडर करता है कि अगर मैं फिर से वापस गया तो क्या मैं योना से फिर से मिल सकता हूँ टेहो उसे कहता है कि इसी कुछ भी बाते मत करो अगर तुम उसे फिर से मिले भी तो भी तुम्हें बहुत तकलिफ होगी अब नेक्सिन में हम 30 years back आ जाते हैं और यहां सू और टेहो दीखते हैं यह दोनों अब यंग है सू टेहो को कहता है कि योना से मैं कल मिला था तो उसे मुझसे बेबी चाहिए यह बहुत ही स्टेस में होता है टेहो से कहता है कि तुम्हारा रिलेशनशिप बहुत ही अच्छी है साथ साल गुजर चुके है अब राइट समय कि तुम शादी कर लो और तुम फिर बच्चे के गरा कर सकते हो सू उसे खेता है कि मैंने बहुत पहले डिसाइड गिया था कि मैं बच्चे नहीं होने दूँगा यह फिर आगे चलने लग जाते है और यह कल उसके साथ जुभाता अनि क्यों और उसे मिलाता यह सब उसे बचाता है टे उसे कहता है यह तुम्हारा कोई ओल्ड पेशन होगा जादा कुछ भरी मत करो अब पर फिर से ओल्ड सू दीखाए गया है यह घर आता है वह इसके बेटी का इसे कॉल आता है इसकी बेटी इसे call पर खेती है कि अच्छे से खाना में रखाओ ओल्ड सो जो होता है वो अपना खायाल ने रखता उच भी खाना खाता है अनली लाइपस्टाइल जीता है ओल्ड सो को फोर्मर किसी आदमी की आवाज आती है तो उसके लिए ज़रा concern होता है इसकी बेटी कहती है कि अगर तुम ऐसे करोगी तुम्हें फोन रख दूंगी फिर ये दोनों बाते करने लग जाते है ये फोन जब चल रहा होता है तो भी ओल्ड सो को और भी खासी आने लग जाती है ये फिर फोन रख देता है अपनी डॉर्टर को कुछ भी उसे बताना नहीं होता रात में फिर से उस ओल्ड मैन ने उसे जो गोलिया दी थी ये वो देखता है ये अपने आप से कहता है कि वो इसे फिर मरने वाला हो इससे कुछ जादा फरक नहीं पड़ेगा ये गोलिया लेकर रोस हो जाता है योना को उसे फिर से मिलना है इसलिए ये गोलिया वो ले रहा होता है अब 30 साल पहले हमें यंग सू और योना दिखते है योना को जो पपी मिला था ये सू को वो देना चाहती है शू कहता है कि मुझे पता नहीं कि इसका खैल मैं कैसे रखू यह बहुत ही दूर से आई होती है और फिर से इसे जाना होता है सिर्फ पाच मिलिट के लिए आती है शू बिलिब नहीं कर पाता कि इसे सिर्फ बपी देने के लिए वो आई थी चाते जाते ही होना कहकर जाती है यह एनिमल्स और चोटे बैचे यह बहुत जादा सेम होते है तुम अगर इसका खैल रख सकते हो तुम हमारे बेबी का भी खैल रखोगे इसका तुम अच्छे से खैल रखना यंग्सू फिर इस पप्पी को घर पर लेकर आता है और तुम सेमी हो मैं तीस साल बात कहो यंग्सू इस पर बिलिव नहीं करता उसे अपना आईडी कार्ट पुछता है यह आईडी कार्ट जब यंग्सू देखता है तो इस पर डेट 2008 की होती है यह उसे कहता है कि मेरे साथ मजाग मत करो यहाँ से तुम निकल जाओ यह जब यह बोलता है तब यंग्सू का पपी ओल्ड्सू को दिखता है यह उसे पोटाट बुलाता है यह उसे बुछता है कि तुम्हें इसका नाम कैसे बता ओल्ड्सू से जो भी सब होआ है यह उसे कहता है यंगसु कहता है कि अभी के अभी तुम यहाँ से निकल जाओ वरना पुलिस को मैं कॉल करूँगा वो अल्चु कहता है पुलिस को यानि कि टेहो को कॉल करूँगे यंगसु कहता है कि जो भी तुम मुझे बात करे हो यह मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा वो उसे कहता है कि हमारा एक सिक्रेट है जिसे हमने किसी को भी नहीं बताया है वो फिर उसके सर पर जो निशान है वो दिखाता है वो कहता है कि फादर हमें मारते थे फादर के मार से हमें ये चोट लग गई थी हमने इसे हमेशा से छुपाया है क्योंकि अगर मदर को पता चलता तो उसे बहुत ही बुरा लगता मदर को हम एक तरह से प्रोटेक्ट करें है यह समझ कर हमने स्काप छुपा दिया था यह यंग्सू चीर्ज आता है और पूछता है तो इम उससे क्या चाहिए वोल्सू कहता है कि मुझे सिर्फ उससे देखना है योना को नाम हा लिता है तभी इससे खासी आने लग जाती है वोल्सू आ से भाग जाता है और फिर से प्रेजेंट में अपने बात्रूम में आ जाता है यंग्सू भीर भागता है और भागते भागते अपने फ्रेंड टेहो के पास आजाता है उसे जो सब हुआ है यह उससे कहता है वेता है कि योना के बारे में भी इसी पता है योना डेंचर में हो सकती है टेहो अपने गर्फरेंड के साथ होता है पर इसके साथ इसे पुली स्टेशन में आना पड़ता है पुलिस स्टेशन में आने के बाद एक लाइटर वो टेहो को देता है यह जो लाइटर है वो अल्ड सू छोड़ कर गया था यह उसे कहता है कि इसके फिंगर प्रिंट्स तुम मैच कराओ इससे कन्फर्म करना होता है कि यह दोना सेमी है टेहो कहता है यह जैसे मूवीज में दिखाते है इतना इजी नहीं होता फिर वो उसका अच्छा फ्रेंड है इसके लिए उसे हेल्प करने वाला होता है और सू जब रात में घर पोशता है तो वो फिगर आउट करता है कितने समय तक वो उस पास्ट में रह सकता है वो 20 मिनिट्स तक वहार रह सकता है उसे अब पता चल जाता है इसके पास जो गुलिया होती है यह भी कम ही होती है यानि कि 10 बार ही यह पास में जा सकता है और सू वंडर करता है कि गुलिया किस तरह की है वो लैब में इसका थोड़ा से सैंपल बेचता है पर यह और गनी की होती है इसमें कुछ भी मेडिसीन या हलोसिनेट वो कर रहा है इसा कुछ भी नहीं है यान्ग सू फिर योना को कॉल करता है उसे सावदा नैने के लिए कहता है जो फिंगरप्रिंट से रिजल्ट है वो अब वापस आ चुके है टेव से कहता है कि इस पर सिब तुमारे ही फिंगरप्रिंट से इसे और के नहीं है अब यह कंफर्म हो जाता है कि ओल्ड सू वह साचे उच में आया था यंग सू फिर से ओल्ड सू से मिलना चाता है उसे मिल सके इसका कोई भी वे उसे मालूम नहीं है तो अपने आम पर वो एक टाटू बनवाता है इसमें फिर से वापस आ जाओ ये लिखा हुआ होता है ओल्ड सू जब अपने ओफिस में आता है तब उसे वो गोलिया मिलने पाती वो कच्रे में चली गई है ऐसा उसे लगता है कच्रे के गाड़ी के पास वो भागता है सब कच्रा वो निकालता है फिर भी उसे कही भी नहीं मिलती जो ओफेस अपने ओफेस में आता है तो वो जरा नीचे ही गिर गई होती है यह फिर जेन के सास लेता है और काउच पर बेटता है अपने हाथ पर उसे आटेंशन जाता है इसमें जो यंग सुने टाटू बनवाया था इस पर आ चुका है आज ओल्डशू के बेटी उसे मिलने के लिए आई हुई होती है इसे लेने के लिए हो जाता है ओल्डशू अपने बेटी के साथ वैकेशन लेना चाता है पर इसके डॉक्टरों से यह थी कि मुझे पता है कि यह पॉसिबल नहीं है ओल्ड वो डॉक्टर होता है, तो कभी भी इसे इमेजंसी आ जाती है, और यह कभी भी वैकेशन नहीं ले पाता, ओल्ड वो इसे इंसिस्ट करता है, तो यह कहती है, जू छोड़ कर हम कहीं भी जा सकते हैं, यह कहता है, तो हम एक्वारियम जाएगे, यह दोनों हसने लग जा पश्ाआता है यह ओना की पास आकर कहता है कि Frogs, जेब्रा या अपने मेट को प्लीज करने के लिए सिंग करता है यह दोनों आपक दूसरी का लिते है क्यों न कहती है इलिफंट जब एक दुसरे सू मिलते है वो जंगल में चल जाते है फिर ये दोरों इंटिमेट होने के लिए अपने रूम पर आ जाते है इसके बाद फिर से हमें और सू दिखाया गया है इसके जो डॉटर होती है इसके टेस्ट रिजल दिख लीती है ये भी होने वाली है जब एक डिनर के लिए बैठते है तो ओल्ट सू से कहता है कि तुम्हें अपने हायर एजूगेशन के लिए अमेरिका जाना चाहिए वहाँ बहुत ही अच्छे मेडिकल स्कूल से और तुमारी मदर भी वहा है इसकी डॉटर हो से कहती है कि क्यों तुम मुझे जाते हो या तुमारी कोई गर्फिंड है या कुछ बुरा होने वाला है उससे पता होता है कि इसके फादर को लंग कैंसर है यह फिर घर से निकल जाती है ओल्ट सू भी इसे ढूंडे ढूंडे एक जगा पर आ जाता है यहाँ बारिश होती है तो उससे अपना जैकेट देत जाती है कि तुम बहुत ही लेट हो चुकि हो तो यह मुझे पहले बताना चाहिए था ओल्ट सू कहता है कि मुझे पता है इसे हैं बहुत हूँ थो और पास्ट में आजाता है। य'! और ओल्षू योना के डॉल्फिन के शोव में मिलते है। यंग्सू खीरियस होता है कि तुम्हारा वक्त कैसा है। ओल्षू कहता है कि सब टेग्नलोजिस जरा एडवांस हो चुगी है। फिर भी जाधा कुछ नहीं पितला। मुझे कभी-कभी लगता है कि पुरानी दिन ही अच्छे थे। यंग्सू से बोचता है कि क्या मैं अच्छा डॉक्टर बन जाता हूँ। ओल्षू कहता है कि तुम हमेशा से अच्छे डॉक्टर थे। यंग्सू को नहीं लगता कि वो कभी फादर बनेगा। यह फिर ओल्षू से बोचता है कि क्या तुम कभी फादर बन अब नेक्स टाइम जब यांग्सू और योना साथ होते है तब यांग्सू उसे दिल भर के देखता है अगर हो मर गई तो क्या होगा यह सब वो वंडर करता है यह उसके बिना रह नहीं सकेगा और यह बेचा होता है अब नेक्स बस्टाव पर यांग्सू होता है उसे अभी भी बिले होने हो रहा था कि यह ना मरने वाली है यंख्शू से पूचता है कि कैसे हम मरी थी और आशो कहता है कि तुम्हारे βझ़े से मरी थी तुमने उसे सही सओ टाइम ने दिया तुमने उसे इगनॉर किया इसलिए यह सब हुआ है यंख्शू से कहता है कि मैं केरफुल रह usted पूरी लाइफ उसकी इसके बाद थी या अगर पास चेंज कर दीगा तो उसके बहान नहीं होगी पर अपनी बेटी से वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा वो प्यार करता है इसलिए वो यह नहीं कर सकता यंग्सु यह सब एकसेप्ट नहीं कर पा रहा होता ओल्ड सु फिरो से बोचता है तुम योना के लिए क्या कर सकते हो यंग्सु कहता है कि मेरे लाइफ पूरे में उसके लिए दे सकता हो ओल्ड सु फिरो से बोलता है क्या तुम योना की लाइफ से चले जा सकते हो यह एक व तो होगती है। यह दोनों के नेम का मिलन होता है। गुजर चुके है पर वो मिले नहीं थे उसे तीन दिनों के लिए उचुटी मिली है तो उसे मिलने के लिए आ रही होती है ओल्ड सू से कहता है कि अगर तुम्हे योना को बचाना है तो एक कॉल करकर उसे यहाँ बुलाना पड़ेगा जो पहला बास था जब यंग्सू ओल्ड सू से नहीं मिला था तब यंग्सू ने योना को बता दिया था कि उसे नहीं आना है उसे फादर के बारे में उसे बताने के लिए वो अनकमफ़टेबल था इसलिए उसने तब उसे आने के लिए मना कर दिया था अगर योना नहीं आती तो उसका accident हो जाता जिस dolphin को ट्रेंड कर दी थी ये बीमार पड़ चुका था जब इस dolphin को बचाने के लिए वो आ गई तो इसका accident हो गई ये मर गई अब जो ये यंग सू के पास आने वाली है तो ये बच जाएगे यंग सू काल कर देता है और सी ही बुला लेता है जो निउस्पेपर में हेड्लाइन्स होती है ये भी बदा जाती है यानि कि योना की life इसने सेव कर लिए योना जब वहा थी है तो अपने फादर से इसे मिलवाता है उसके फादर कहिसे थे ये सब वो से कहता है ये फिर योना से कहता है अब तुम मुझे एनोय करने लग गई हो जब से तुमने मुझे से कहा है तुम्हें बच्चे चाहिए तब से मेरा माइंड चेंज हो गया है मुझे कभी बच्चे नहीं चाहिए थे उसे वो बहुत हाशली ब्रेकप करके वहाँ से चला जाता है यंगसू के फादर भी मर जाते है यंगसू के फादर की फिनरल पे ओल्डसू भी आता है यंगसू इस पर बहुत ही जट जाता है उसे कहता है कि मेरी पूरी लाइफ तुमने वर्बात कर दी है मैं उसके बिना नहीं जी सकता वो अल्डसू केता है कि मैंने भी 30 years उसके बिना जी है वो अल्डसू फिर वहाँ से चला जाता है यंगसू का फ्रेंड टेहो भी वहाँ थै उसे साहा देनी कोशिश करता है पर वो उसे दूर कर देता है उसे कहता है कि मुझे किसी की भी ज़रूरत नहीं है इंकी friendship यहाँ तूट जाती है जब यंगसू फिर से future में जाता है और ने friend से मिलने जाता है तो टेहो उसे पहचार नहीं पाता टेहो उसे कहता है कि तुम कैसे समझ सकते हो कि तुम ऐसे मुझे मिलने आओगे और मैं तुम फ्रेंड बना लूँगा यंगसू ने अपने फ्रेंड के साथ सब relationship तोड़ दी थी तो future में भी इन दोनों की कोई भी relationship नहीं है इसके बाद हमें फिर से यंगसू दिखाया जाता है वो अपने घर पर आता है वहाँ उसे एक book मिलती है योना ने उसे ये बेजी हुए होती है योना और उसके जो भी सब photograph होते है ये उसने उसे बेजे होते है इसमें लिखा होता है ये तो मैं और एक chance देना चाती हूँ एक location वो पता थी है और अगर वो वहाँ चला गया तो इन दोनों के relationship फिर से अच्छी हो सकती है यंग्सू को फिर से एक मुका मिल गया है तो वो भागते भागते वहाँ जाने के लिए ready हो जाता है अब यंग्सू योना के पास जा रहा है तो ओल्सू की life change हो रही है यंग्सू को अपने friend का फिर से गॉल आ जाता है यह दोनों अभी भी friend है ओल्सू को समझ में नहाथा कि यह हो क्या रहा है बातो बातो में ओल्सू अपने daughter का नाम लेता है टेहो को इसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता यानि कि अगर यंग्सू योना से मिल गया तो इसके daughter भी अब होने नहीं वाली ओल्सू अपने daughter की images देखता है तो वो fed होने लग जाती है यंग्सू भाग-भाग कर योना के बास जाता है यह रस्ते के दूसरे side पर होती है इससे मिलने के लिए वो आ रही होती है तभी इसका accident हो जाता है ओल्सू की जो सब photograph थी यानि उसकी बेटी वेगरा वो फिर से वापस आ जाते है ओल्सू अब ये figure out नहीं कर पाता ये इंटरनेट पर योना को साच करता है ये car accident में मर गई थी ये उसे पता चलता है ये फिर hospital में आता है इसके file वो देखता है इस fire में लिखा होता है कि उसके brain में blood clot थी अगर ये जल्दी पता चल जाती तो योना बच सकती थी अभी decide कर लेता है कि योना को उसे बचाना है ये time travel करकर फिर से यंग्सू के पास आजाता है उसे सब को जो बताता है कि वो clot हमें निकालनी पड़ेगी यंग्सू अपने friend से मदद लेता है ओल्द्सू इस पर operation करता है यंग्सू कहता है कि मेरा last operation योना पर ही था इसके लिए बहुत ही satisfying होता है जब hospital के staff को पता चलता है कि यहाँ कुछ तो गड़बर होती है ये वहाँ आते यंग्सू अउल्द्सू इस दर्वाजा आप बन कर लेते है ये operation वो कर लेते है और अउल्द्सू फिर से अपने future में चला जाता है ओल्द्सू अब हमें hospital में दिखाए गया है जब पास से वापस आया था तब तीन दीन तक सोया हुआ था उसकी बेटी उसे देखने के लिए आई हुई होती है ओल्द्सू फिर योना का पता निकलता है योना अवे भी जिन्दा है और वो भी अब old बन चुकी है ये भी अब नए जो instructor बनने वाले है इनको guide करती है योना जिस बीच पर होती है इस बीच पर वो जला जाता है उसे देखने के लिए उसे पास आता है उसे देखता है और वो अपना move फेर लेता है योना को पता नहीं चलने देथा कि उसे मिलने के लिए वो आया था योना के accident के बाद वो लंगडा कर चलती है जब ओल्सू यंग्सू से face up मिलने के लिए आता है तो यंग्सू से बुछता है कि क्या योना ठीक है ओल्सू से कहता है कि कोई भी problem नहीं है वो जिन्दा है यही important है योना केकर हो उसे कहता है कि अब हम last time मिलेंगे हम फिर से नहीं मिलने वाले ओल्सू से कहे कर जाता है कि 10 साल बात तुम conference में जाओगे तुम्हें एक लड़की वहां मिलेगी उससे तुम बात कर लेना यही तुम्हारी बेटी की मदर है अब हमें एक ओंफेरंस भी दिखती है और इस लटकी से मिल चुका है यह भी हम दिखता है थोटी दिन बाद इसे न्यूज मिलती है कि वो प्रेगनन्ट है और उसे बेटी हो जाती है यंग सु की बेटी की रिस्पॉनसिबिलिटी इसकी मदर नहीं ले थी तो यंग सु अपनी बेटी को अपने घर पर लेकर आता है बचपन से लेकर अब वो बड़ी हो चुकी है तो सारे मुमेंट्स हमें अभी यहाद दिखाय जाते है अब मैं ओल्सू दिखाय जाता है और अपने डॉर्टर के साथ वो वैकेशन के लिए आया हुआ है यह दोनों लेक के पास बेटे हुए है ओल्सू से कहता है कि मैं अच्छा डैड नहीं था मैं बहुत ही कलमजी था उसके डॉर्टरों से कहती है कि मैं भी कुछ अच्छी डॉर्टर नहीं थी मैंने भी तुम्हें बहुत तंग किया है वो अपने फादर को कहती है बहुत ही लगी थी कि मुझे तुम्हारे जैसे फादर मिले थे यह अपने डैड से पुछती है कि अगर मैं तुम मिस करूँ तो मैं क्या करूँगी ओल्ड सू से गहता है कि अगर तुम किसी को मिस कर रही हो तो उसकी अच्छी मेमरिस याद करना तो मेमरिस के सारी जी सकती हो ओल्ड सू रोने लग जाता है उसकी डॉटर को फिर रोना आ जाता है अब सारा टाइम गुजा जाता है और ओल्ड सु मर चुका है टेहो और उसकी जो friendship थी ये 30 साल तक नहीं थी अगर फिर से friendship कर लेते तो इनकी timeline पर फरक पढ़ सकता था इसलिए इन दोनों ने कभी भी friendship नहीं रखी टेहो को जब पता जलता है कि ओल्ड सु मर चुका है उसके funeral पर वो आता है ये जो special fruits होते है ये उससे देता है ये जो fruits है ये orange और टेंगरीन ये दोनों अलग-अलग fruits का combination है सुने ही उसे encourage किया था ये तुम्हें ये जो fruits है इससे grow करना चाहिए टेहो कहता है कि मैं तुम्हें advice ले ली थी है इसके बाद मैं अमिर बन गया था ओल्ड सु की डॉटर फिर वहा थी है ये कहती है कि क्या आप टेहो हो ये पुछता है कि तुम्हें कैसे बता तो कहती है कि मेरे फादर ने कहा था कि उनकी funeral में सबसे last में आप ही यहाँ से जाओगे एक box टेहो को देती है और कहती है कि मेरे फादर ने मुझे देने के लिए आपको बोला था टेहो बीच पर आकर ये सब पढ़ता है इसमें जो सब होगा था time travel लगे रहा ये सब लिखा होता है टेहो फिर योना से मिलने आता है उसे ये news बताता है कि ओल सु मर्च चुका है योना ये सुनकर रोने लग जाती है वो कहती है कि मुझे लगा था कि मैं उससे भूल चुकी होगी जो सब ये story हुई है जो सुने उससे सब कुछ बता दिया है ये योना को वधा दिता है नेकसिन में टेहो अपने farm बे होता है और हो account करने लग जाता है उसकी दिमाग में आता है कि सु के पास तो 10 गुलिया थी बाकी कि एक गोली खा गई वो फिर सु के घर में आता है पुरा घर चानता है शूकी जो रेकवर होथी है उसमें उसने ही चुपा कर रखी होथी है टे अफ डिसाइड कर लेता है क्यों इसे अब सूको बचाना है यह गोली लेता है पर इसके बाद उसे सोना होता है पर ईस सोनी पाता वो फिर बाहर आता है और वहाँ स्टेर के सुधी है ये वहाँ से जान बुचकर गिर जाता है यानिकर हो बेंश हो जाये और फिर से पास्ट में आ सके ये फिर यंग सू से मिलने के लिए हॉस्पीडल में आता है यंग सू सिगरेट पी रहा होता है ये उसे चीन लेता है और फेक देता है उससे कहता है कि इतने irresponsible कैसे हो सकते हो इतने छोटे से pleasure के लिए तुम अपनी life क्यों बरबात करे हो टेहो उसे pills वेगरा इन सब चीजों के बारे हैं बोल देता है उसे ये भी कहे कर जाता है कि 10 साल तक हमारी friendship नहीं रहेगी पर मैं तुम्हारा wait करूँगा ये यंग सू भी अब अपनी आदत छोड़ देता है टेहो जब फिर से future में आ जाता है तो घर के सामनी होता है वो सू को ढूड़ने लग जाता है उसे वो कभी भी मिलने रहा होता इसे लगता है कि ये successful नहीं हुआ पर actual में old सू अभी भी जिन्दा है ये योना से मिलने के लिए जाता है योना पाक में होती है तो उसके लिए बहुत सारे बलून्स हो लेकर आता है उसके पास हो जाता है उससे कहता है कि कितने टाइम तक हम एक दूसरे से अलग थे इसके बाद ये दोनों एक दूसरे खोग करते है और यही यह movie खत्म हो जाती है इस movie ने हमारे पास जो है इसे appreciate करना है और हमारी live जो है इस movie में अच्छी तरह किसे जीनी है यह हमें एक अच्छा message दिया है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज से like और comment कर दीजिएगा आप अपने आपका ख्याल रखिया